है लो गाइस माई नेम इस मोहिद काठपाल वेलकम तो मैं यूट्यूब चैनल आज हम बेसिकली जो लेके आए है वह निटी के लिगट की विकेंसी है निटी के लिगट का नाम आपने सुना होगा यह एक इंजिनेरिंग इंसीजूट है और काफी इंसीजूट है आपके लिए इसमें विकेंसी होगी ही होगी तो हम वो सारी की सारी अपर डिसकस करेंगे वन बाए वन तो काइंडली वीडियो के लास्ट तक बने रहना तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि कौन-कौन सी विकेंसी निकली है क्या-क्या सेलरी रहने वाली है और क्या-क्या eligibility criteria हो करोगे तो आप यहाँ पर देखोगे कि निचे आ रहा है नोन फिकल्टी recruitment notification यहाँ पर क्लिक करते ही यह सारी विकेंसी निकल सामने आ जाएंगी जो जो यहाँ पर निकली हुए अभी लेकिन इनका collective एक देखने के लिए इस link पर क्लिक करना आप information or recruitment of non teaching jobs यहाँ भी जैसे ही कि आप क्लिक करोगे तो आप देखोगे कि यहाँ पर डिप्टी रिजिस्ट्रार ग्रूप ए पोस से लेके लेख डेट टाक ग्रूप सी पोस तक की 12 तक की jobs है जिसमें gross salary 135,000 के आसपास बन जाती है तो इन सारी post के लिए अलग-अलग qualification जो है मांगी हो गई है और अलग-अलग age limit भी यहाँ पर prescribed है जो आप देख सकते हो कि अगर आप लेजी बोलो तिन post के लिए आप apply कर सकते हो अब इन सारी post के लिए अलग-अलग वीडियो बनाना तो वीडियो बहुत लंबी चली जाएगी इसलिए snapsis देता है आपको कि क्या-क्या requirements रहेंगी इन सब के लिए यहाँ पर आप देखोगे कि जो रिजिस्टरार की post हो उसमें PG मांगी हुई है अब चलते हैं कि कैसे apply करना और क्या-क्या फी स्ट्रक्चर रहने वाला है अप्लाई करने के लिए तो यहाँ पर जैसे की group दे हो है तो अलग-अलग group के लिए अलग-अलग piece रहेगी तो इसके नीचे चले जाते हैं इसलिए लिंक पर क्लिक करोगे तो आपके पास सारी detail खुल जाएगी कि कैसे apply करना है इसके लिए सबसे पहले तो group A के लिए women candidates के लिए 400 piece है और general candidates के लिए 800 ग्रूप B पोस्टे है जो उनके लिए women के लिए 200 और general candidates के लिए 500 और group C की पोस्ट के लिए जो SCST है और women candidates है उनके लिए 100 application fees है और general candidates के लिए 200 application fees है बाकी सब forms में क्या होता है कि जब भी आप apply करते हो तो completely आप online apply करते हो application form भरते हो और last में fees payment होती है लेकिन यहां पर थोड़ा काम उल्टा है यहां पर आपको पहले फीस वाले पोर्टल पर जाना पड़ेगा जो कि यहां पर मैंचर्ड है इस पे लिए यहां पर वो लिंक आ जाएगा जैसे मालू की स्पोस्ट करो कि आपने सुप्रेंटन की पोस्ट के लिए अपलाई करना है यहां पर है कि अगर आपने पेमेंट करनी है तो उसका एक लिंक दिया हुआ है तो सबसे पहले आपने पेमेंट करनी है उस पर्टिकलर पोस्ट के लिए क्लिक करती ही पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा जैसी पेज ओपन होगा उसके बाद प्रसीड करना है और यहां पर आपने स्टेट में केरला स्लेक्ट कर लेना है आपकी स्टेट कोई भी हो आपने यहां पर केरला ही स्लेक्ट करना है क्योंकि यहां पर इन्होंने स्टे payment category आ जाएगी payment category में आपने स्लेक्ट कर लेना है application fee for recruitment जैसे आप यह स्लेक्ट करोगे तो सामने आपके पेज ओपन हो जाएगा जिसमें आपने सारी fees payment details भरके अपनी fees payment कर देनी है जैसे fees payment करोगे तो एक SBA का reference number जो है वो generate होगा और फीस receipt होगे आपकी इस receipt का आपने अपने पास save कर लेनी है और जो reference number होगा वो जब भी आप apply करोगे जैसे इन पोस्टों के लिए आप apply करोगे यहाँ पे तो जैसे सुप्रेंटेंट के लिए यहाँ पे apply करोगे आप तो यहाँ पे apply करोगे तो वहाँ आपकी अप्लिकेशन में भरा जाएगा अभी तो कर यहाँ लिंक ओपन नहीं हो रहा बट हाँ शायद में भी रिष्ट के वैसे नहीं हो रहा होगा यह लिंक ओपन बट जैसे यह आप लिंक ओपन करोगे तो वहाँ पे apply करने वक्त आपने जहाँ पे वह reference नंबर मांगा होगा वह भरना ज़रूरी है अदर्वाइस आपकी वह application हो रिजेक्ट हो जाएगे तो यह था कि अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो कांड़ी लाइक शेयर और सिब्स्राइब टू मैं चैनल एंड थैंक यू सो मच पूर वाचेंग